ओके, हेरिटेज हमने प्रीवियस सेशन में पढ़ा था heritage is divided between two parts, natural heritage and cultural heritage. Today we will discuss about the cultural heritage. तो कल्चरल हेरिटेज किसे कहा जाता है? कल्चरल हेरिटेज यानी कि मैन मेड हेरिटेज, जो इंसानों ने बनाया हुआ है, created by human with his tact, wisdom, art and skill. जो ह्यूमन ने अपनी टेक्नोलॉजी, विजडम, आर्ट और स्किल के थ्रू थ्रू क्रिएट किया है, उसे हम कहते हैं कल्चरल हेरिटेज। ये जो आर्किटेक्चर और स्कल्पचर है वो पाँच हज़ार साल उससे भी बहुत ज़्यादा पुराना है। Remains of god and goddesses, human, bearded human, इसका पिक्चर आपको टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, एंड स्टेच्यू ऑफ डांसर्स। तो ये सारे जो रिमेन्स है वो हमें हमारे कल्चरल हेरिटेज पे प्राउड फील करवाते हैं। अगर हम कल्चरल हेरिटेज इन गुजरात की बात करें तो गुजरात में बुद्धिस्ट और जैन केव्स है जो वडनगर, तरंगा, ढाक और झगड़िया में पाई जाती है। तो अभी हमने थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन देखा है कल्चरल हेरिटेज के बारे में। तो अभी तक हमने जो पढ़ा है कल्चर और कल्चरल हेरिटेज के बारे में, उसके रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। What is culture? Culture किसे कहा जाता है? अभी हमने जो पढ़ा वो हमने किसके बारे में पढ़ा था? कल्चरल हेरिटेज के बारे में पढ़ा था। तो culture, culture means way of life, वो हमें जीने का रास्ता दिखाती है। Molded changes occur in public life, social rules and regulations. तो उसी की वजह से पब्लिक लाइफ, सोशल रूल्स और रेगुलेशंस बहुत सारी चीज़ों में मॉडिफिकेशन आता है। डिफरेंट कल्चर, बहुत सारे कल्चर आए, धीरे धीरे नेचर ऑफ पब्लिक लाइफ में चेंज हुआ, रूल्स एंड रेगुलेशन चेंज हुए from society to society and time to time. फिर है डेफिनेशन। कल्चर की डेफिनेशन क्या दे सकते हैं? तो culture means sum total of habits, हमारी habits, values, customs, traditions and ideals जो ह्यूमन बीइंग को ऊपर ले जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? कल्चर। तो ये हो गई कल्चर की डेफिनेशन। फिर हमें लिखना है कि कल्चर ने हमें क्या दिया है। तो culture denotes human civilization from cave to the house, from stone age to the present age. तो कल्चर डिनोट्स ह्यूमन सिविलाइजेशन। सबसे पहले लोग कहाँ रहते थे? केव में, गुफा में रहते थे। फिर धीरे धीरे स्टोन एज आया, फिर हाउसेज आए और फिर अभी का एज है।
Culture denotes, culture ने और हमें क्या दिया है? Education, literature, music, painting, art and other forms of art that raise the level of human beings, जिसकी वजह से जो ह्यूमन बीइंग है उसका लेवल रेज होता है। It is moulding our mind leads to creative work like philosophy, religion, different schools of thoughts, economic activities, behavior patterns. यानी कि कल्चर के कल्चर के वजह से ही हमारे माइंड थोड़े चेंज हुए, हम क्रिएटिव वर्क्स की तरफ आगे बढ़े और उसकी वजह से ये philosophy, religion, schools of thoughts, economic activities, behaviour patterns में भी चेंजेस आए हैं। तो हमारा कल्चर है उसी वजह से बाकी वेस्टर्न कल्चर से डिस्टिंक्ट या फिर डिफरेंट कल्चर है। तो ये हमने डिस्कशन किया था कल्चर के बारे में। तो कल्चर यानी वे ऑफ लाइफ, फिर हम दूसरा लिख सकते हैं कौन कौन सी चेंजेस आए, और थर्ड पॉइंट में हमें लिखना है कि कल्चर ने हमें कौन कौन सी चीज़ें दी गई है। अब हम डिस्कस करेंगे कल्चरल हेरिटेज। आगे हमने डिस्कस किया वो सिर्फ हमने कल्चर के बारे में किया था, अब हम पढ़ेंगे कल्चरल हेरिटेज। तो सबसे पहले तो हम उसकी डेफिनेशन लिख देंगे। It is man made heritage which is either received और created by human beings which tact, wisdom, art and skill. तो हमें पता है कि कल्चरल हेरिटेज यानी कि मैन मेड हेरिटेज जो हमें मिला है या फिर इंसानों ने अपनी टेक्निक, विजडम, आर्ट और स्किल के थ्रू क्रिएट किया है। वेराइड, डाइवर्स एंड रिच। तो जो कल्चरल हेरिटेज है वो बहुत ही ज़्यादा वेराइड है, डाइवर्स है एंड रिच है। फॉरेनर्स केम टू इंडिया, बहुत सारे फॉरेनर्स इंडिया में आए थे जैसे कि आर्यंस, सत्रन्स, कश्यप्स, पर्शियंस, मुगल्स, अरब्स, और उन सभी ने भी हमारे कल्चरल हेरिटेज में कंट्रीब्यूशन दिया है। Historical places like Sabarmati Ashram, वो भी एक कल्चरल हेरिटेज है, उससे भी रिलेटेड है। फिर कौन कौन सी चीज़ें चीज़ें हैं जो कल्चरल हेरिटेज में इंक्लूड होती है? तो पैलेसेस, बिल्डिंग्स, चैत्यस और विहारास। चैत्यस यानी जिसमें बुद्धिस्ट मॉन्क्स होते हैं, वो जहाँ पे इतना डिस्कशन करते हैं, सभाएँ करते हैं, उसे कहा जाता है चैत्यस और विहारास, जहाँ पे वो लोग रहते हैं। Mosques, temples, forts, Vijay gates etcetera are included in our cultural heritage. Besides scholarly works, literature, discovery of zero, वो सभी हमारे कल्चरल हेरिटेज का ही एक हिस्सा है। Art of architecture and scriptures Indus valley civilization. तो ये जो आर्किटेक्चर एंड स्क्रिप्चर्स है वो कब से शुरू हुआ था? इंडस वैली सिविलाइजेशन से शुरू हुआ था। फिर हमें हमारे गॉड और गॉडेसेस के remains, bearded man, toys, animals, plants, तो वो सभी हमें हमारे कल्चरल हेरिटेज पे प्राउड फील कराते हैं।
Witnesses art of sculpture Mauryan and Gupta period, यानी कि ये जो स्कल्पचर और आर्किटेक्चर है वो हम उसके साक्षी है कि ये जो मौर्यन और गुप्ता पीरियड है उन्होंने उसे आगे बढ़ाया था। Lotus, statue of Buddha and Jain Tirthankars belong to this period. तो ये सारी चीज़ें भी उस टाइम से ही बिलोंग करती है। Ellora sculptures belong to Rashtrakuta period. ये जो एलोरा स्कल्पचर है वो राष्ट्रकूटा पीरियड के दौरान का है। Due to exchange between caste and tribes infiltrated diverse and rich. तो हमारे यहाँ बहुत सारी कास्ट एंड ट्राइब्स आई, उसकी वजह से हमारा कल्चरल हेरिटेज है वो बहुत ही डाइवर्स एंड रिच है। तो ये हमने डिस्कस किया हमारे कल्चरल हेरिटेज के बारे में। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए cultural difference between cultural heritage and natural heritage, तो आप उसे इजीली लिख सकते हो क्योंकि हमने दोनों पढ़े हैं। अगर आपको नेचुरल हेरिटेज पूछा जाए तो नेचुरल हेरिटेज में आपको landscapes, rivers, vegetations and wild life के बारे में ब्रीफली लिखना है। और कल्चरल हेरिटेज पूछा जाए तो उसकी मैंने आपको शॉर्ट नोट के पॉइंट्स रेडी करके दिए हैं और एक्सप्लेनेशन भी दिया है जिससे आप इजीली लर्न कर सकते हो।